Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो लेसन में हम समझेंगे ozone layer depletion के बारे में। और इस वीडियो लेसन में सबसे पहले हम बात करेंगे कि ozone layer है क्या, उसके बाद हम समझेंगे ozone layer की इंपॉर्टेंस के बारे में, और फिर हम उसके बाद बात करेंगे causes of depletion of ozone layer के बारे में, यानी कि ozone layer किन किन कारणों से डिप्लीट हो रही है उसके बारे में समझेंगे। और फिर हम mechanism of ozone layer depletion के बारे में भी समझेंगे। और फिर हम बात करेंगे ozone depleting substances क्या होते हैं। फिर हम बात करेंगे उसके बाद ozone अगर डिप्लीट हो जाती है तो उसके क्या-क्या इफेक्ट्स या फिर इम्पैक्ट्स जो हैं वो हमें देखने को मिल सकते हैं। और लास्ट में हम डिस्कस करेंगे कि ऐसे क्या हम कंट्रोल मेजर्स यूज़ कर सकते हैं जिनसे ozone की depletion कम की जा सके या रोकी जा सके। तो सबसे पहले बात करें ozone की, तो ये जो ozone है ये एक ट्राई ऑक्सीजन मॉलिक्यूल है, यानी कि ये एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो तीन ऑक्सीजन एटम से मिलकर बना है और ये एक ऑक्सीजन का एलोट्रॉप है। और बात करें इसके मॉलिक्यूलर फार्मूला की, तो ozone का मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है O three, ठीक है। और फिर हम बात करें तो ये जो ozone ले ozone गैस है ये एक कलरलेस गैस होती है और ये जो है हमारे एटमॉस्फेयर में जब ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ ultraviolet radiations रिएक्ट करती हैं और, और उन्हें, अ, डिफरेंट दो अलग-अलग ऑक्सीजन एटम्स में ब्रेक करती हैं और फिर बाद में जब वो एटम्स जो हैं वो कंबाइन करते हैं दोबारा से ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स के साथ, तो फाइनली हमारा ozone मॉलिक्यूल बनकर आता है। तो इस तरह से कुछ जो है जनरली हम देख सकते हैं कि ozone बनती है हमारे एटमॉस्फेयर में। और बात करें ये जो ozone मॉलिक्यूल्स हैं ये जो है ultraviolet radiations को एब्जॉर्ब करते हैं और ultraviolet radiations की जो वेवलेंथ रहती है वो है 200 नैनोमीटर टू 320 नैनोमीटर, यानी ये जो ozone मॉलिक्यूल्स हैं ये 200 नैनोमीटर से लेकर 320 नैनोमीटर वेवलेंथ तक की रेडिएशंस को जो है एब्जॉर्ब करते हैं। और जहां जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि ozone जो है ultraviolet radiations को एब्जॉर्ब करती है, तो इसलिए ये ozone जो है हमारे लिए, ozone layer जो है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। और बात करें तो इस ozone layer की, तो ये जो हमारे एटमॉस्फेयर में stratosphere में जो है ये ozone layer पाई जाती है और हमारे सी लेवल से 15 टू 30 किलोमीटर की जो रेंज है उसके बीच जो है ये ozone layer देखने को मिलती है। और ये हमारे, अ, ये हमारे अर्थ के लिए यूवी शील्ड का काम करती है। और बात करें ozone layer की थिकनेस की, तो इसकी थिकनेस लगभग टू टू फाइव एम एम होती है। और ozone की जो कंसंट्रेशन stratosphere में वो देखी गई है वो ऑलमोस्ट 10 पी जो है होती है। और अब नेक्स्ट बात करें, हमने बात की कि जो stratosphere में ozone होती है वो हमारे लिए जो है बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि वो जो है वो ozone जो ultraviolet रेडिएशन है उन्हें ब्लॉक करती है और हमारी अर्थ में जो है लाइफ, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनको प्रोटेक्ट करती है। बट कॉन्ट्रेरी टू दिस हम बात करें जो अगर हमारा ये यही ozone अगर हमारे ट्रोपोस्फेयर में या फिर हमारे ग्राउंड लेवल के पास बन जाए तो ये जो ozone है ये बहुत ज़्यादा जो है हमारे लिए नुकसानदेह हो सकती है, डैमेजिंग हो सकती है, क्योंकि ये जो ozone है ये बहुत ही पावरफुल ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। और अगर ये हमारे रेस्पिरेटरी, हमारे या कोई भी एनिमल हो गया, लिविंग ऑर्गेनिज्म हो गया, उसके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर ozone चली जाए तो उस ऑर्गेनिजम्स के जो रेस्पिरेटरी टिश्यूज़ हैं उनको ये ozone डैमेज कर सकती है और जिससे बहुत ज़्यादा लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन जो है वो देखी जा सकती है। और इसलिए जो ozone stratosphere में बनती है वो हमारे लिए अच्छी होती है, इसलिए उसे हम गुड ozone भी कहते हैं। और जो ozone ट्रोपोस्फेयर में यानी कि ग्राउंड लेवल के पास बनती है उसे हम बैड ozone भी कहते हैं। तो अब बात करते हैं, ये तो था ozone से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स और बेसिक्स। अब नेक्स्ट बात करते हैं ozone बनने का साइकिल क्या, किस तरह से होता है, जिसे हम ozone साइकिल कहते हैं। तो ozone साइकिल को हम जो है एक नाम से जानते हैं, चैपमैन साइकिल के नाम से, ठीक है। और ये जो ozone साइकिल है इसमें क्या है, क्या है कि जो हमारी ozone है कॉन्टिन्यूसली फॉर्म होती है, फिर डीकम्पोज होती है यानी टूटती है, और फिर दोबारा से रीफॉर्म होती है। और इसी पूरे प्रोसेस को बनने, ozone के बनने, टूटने और दोबारा से बनने के प्रोसेस को हम चैपमैन साइकिल या ozone साइकिल कहते हैं। और अब बात करते हैं जो stratosphere है उसमें एक नई टर्म निकल के आती है, टेम्परेचर इन्वर्जन। तो बात करें टेम्परेचर इन्वर्जन की, तो जैसा कि हमें पता है कि यस, हमारा ये मान लीजिए ये ग्राउंड लेवल है नीचे, ये हमारा ग्राउंड लेवल है, तो ग्राउंड लेवल से ऊपर हमारा क्या होता है, ट्रोपोस्फियर। ग्राउंड लेवल से ऊपर हमारा ट्रोपोस्फियर होता है, और ट्रोपोस्फियर के ऊपर जो है ऊपर वाली लेयर जो है वो हमारी आती है stratosphere. अब इस stratosphere में टेम्परेचर इन्वर्जन की एक प्रॉपर्टी देखने को मिलती है, वो समझते हैं। इसमें क्या होता है कि stratosphere में यहां पर आपको पता है ozone है, तो जब ये ozone क्या करती है, ये ozone layer है, ये ozone layer है, तो ozone layer क्या करती है, हमारी ultraviolet जो सन से आने वाली ultraviolet radiations हैं, सन से आने वाली जो ultraviolet radiations हैं उनको एब्जॉर्ब करती है ozone layer. और ये एब्जॉर्प्शन में क्या है, ozone जो है टूटती है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल में, बहुत ज़्यादा हीट रिलीज होती है यहाँ पर, ठीक है। बहुत ज़्यादा हीट रिलीज होने के कारण तो ये जो ozone layer है ये बहुत ज़्यादा, इसका टेम्परेचर जो है वो हाई हो जाता है comparatively to lower stratospheric layer. मतलब ये पूरा stratosphere है और इसमें ozone वाला एरिया बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है, और जो उसके नीचे नीचे वाला जो stratosphere का हिस्सा है उस हिस्से में कंपैरेटिवली टेम्परेचर जो है वो लेस होता है। इसलिए एक ऐसी कंडीशन क्रिएट हो जाती है जिसे हम कहते हैं टेम्परेचर इन्वर्जन। और इस टेम्परेचर इन्वर्जन की वजह से, इस टेम्परेचर इन्वर्जन की कंडीशन की इन्वर्जन की वजह से जो है यहाँ का एटमॉस्फेयर जो है वो जो है स्टेबल हो जाता है और यहाँ पर जो है जो भी पोल्यूटेंट हैं जो ozone depletion कॉज कर रहे हैं उनका जो यहाँ पर जो है रेजिडेंस टाइम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और ये फिर जमकर काफ़ी देर तक जो है ozone की depletion करते रहते हैं। तो ये था टेम्परेचर इन्वर्जन का कंसेप्ट। बात करें ये जो ozone layer थी इसकी डिस्कवरी की थी 1930 में फ्रेंच फिजिसिस्ट ने, जो दो थे Charles Fabry and Henri Buisson ने। और जो ozone होल है इसे फर्स्ट डिस्कवर किया गया एंटार्क्टिका में 1985 में एक सैटेलाइट द्वारा जिसका नाम था निम्बस 7 सैटेलाइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हैं। अब बात करते हैं ozone depletion की। तो ये जो ozone होती है, ozone और जो फ्री ऑक्सीजन एटम्स जो हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होते हैं ये बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होते हैं, इसलिए ये इजीली रिएक्ट कर जाते हैं एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट डिफरेंट गैसेस के साथ, जैसे कि नाइट्रोजन हो गई, हाइड्रोजन हो गई, क्लोरीन हो गई और ब्रोमीन हो गई। तो इन सभी गैसेस के साथ ये जो ozone और ozone है और ये ऑक्सीजन एटम्स हैं ये इजीली रिएक्ट कर जाते हैं और इसलिए ये, ये जो ozone है ब्रेक हो जाती है, ozone डिप्लीट हो जाती है इन गैसेस की वजह से। और समटाइम कभी-कभी क्या होता है कि नेचुरल प्रोसेसेस की बात करें तो जैसे नेचुरली वॉल्केनिक इरप्शंस हो रही हैं उनसे बहुत सारी अलग-अलग तरह की गैसेस जो हैं वो एयर में रिलीज होती हैं जो कि अल्टीमेटली stratosphere में पहुंच जाती हैं और हमारी ozone को डिप्लीट करती हैं। लेकिन ये वॉल्केनिक इरप्शंस या नेचुरल कॉजेज तो है ही हैं, लेकिन जो बहुत बड़ा हिस्सा जो ozone की depletion का है वो उसको कंट्रीब्यूट करता है हमारे, हम कर, करते हैं ह्यूमन बींग्स। तो ज़्यादातर जो बहुत बड़ा हिस्सा जो ozone का डिप्लीट हो रहा है वो ह्यूमन बींग्स की वजह से हो रहा है। और बात करें 1970s की, तो उस समय साइंटिस्ट ने जो है, साइंटिस्ट जो थे उन्होंने नोटिस करना शुरू किया कि जो ozone layer है हमारे पोलर रीजन्स में वो डिप्लीट होना शुरू हो गई है या कम होना शुरू हो गई है। और वहाँ पे एक बहुत बड़ी एक जो ozone का बहुत बड़ा हिस्सा ozone layer का जो है वहाँ पे वो बहुत ही कमज़ोर हो गया, कम हो गया है, जिसे उन्होंने एक टर्म का नाम दिया ozone होल, जिसे उन्होंने ozone होल का नाम दिया। और ये बहुत बड़ी चिंता का विषय उस समय बन गया। और उस समय ये पाया गया कि अगर ये जो ozone जो डिप्लीट हो रही है ये किसकी वजह से हो रही थी, ये ozone depltingsubstances की वजह से हो रही थी, जैसे कि क्लोरीन हो गया, ब्रोमीन हो गया और फ्लोरीन फ्लोराइड्स हो गए। ये जो थे अपर stratosphere में प्रेजेंट थे और ये इस ozone को डिप्लीट कर रहे थे। और स्टडीज़ के अकॉर्डिंग ये भी पता लगा है कि नियरली जो 80% जो ozone layer का depletion था वो CFCs यानी कि Clorofluorocarbons की वजह से हो रहा था, जो कि कॉमनली जो है रेफ्रिजरेंट्स के लिए यूज़ किए जाते थे और क्लीनिंग एजेंट्स वगैरह के लिए यूज़ किए जाते थे। और अकॉर्डिंग टू एस्टिमेट्स, कुछ साइंटिफिक स्टडीज़ के अकॉर्डिंग जो है अगर ozone की कंसंट्रेशन जो है 1% डिक्रीज होती है तो यूवीबी जो हमारी अर्थ में आ जाएंगी वो उनका, उनमें जो उनका जो यूवीबी का जो हमारे अर्थ में आने का पोटेंशियल जो है 2% इंक्रीज हो जाएगा। तो ऐसे कौन-कौन से कॉजेज हैं या कारण हैं जिनकी वजह से ozone layer डिप्लीट हो रही है या खत्म होती जा रही है। तो causes of ozone layer depletion में दो तरह के कॉजेज आते हैं, एक तो है नेचुरल कॉजेज और दूसरा है मैन मेड कॉजेज। तो बात करें नेचुरल कॉजेज की, तो नेचुरल कॉजेज में आते हैं सन स्पॉट्स हो गए, स्ट्रेटोस्फेरिक विंड्स हो गई, वॉल्केनिक इरप्शंस हो गए। तो ये सब जो हैं, अ, कंट्रीब्यूट करते हैं हमारे ozone layer depletion की तरफ। ऑल्दो ये जो नेचुरल कॉजेज हैं ozone layer की depletion के, वो सिर्फ टोटल ozone layer depletion का 1 टू 2% ही कंट्रीब्यूट करते हैं। एक और नेचुरल कॉज है जिसके थ्रू ozone डिप्लीट होती है, वो है मिथाइल ब्रोमाइड का रिलीज। तो काफ़ी सारी जो हमारे अर्थ पे मेराइन एल्गी हैं वो जो है, अ, मिथाइल ब्रोमाइड को रिलीज करती हैं, जो कि अल्टीमेटली, अ, बाय थ्रू ट्रोपोस्फेयर होता हुआ stratosphere में जो है मिथाइल ब्रोमाइड पहुंच जाता है, जो कि इंटर्न रिएक्शन करके जो है ब्रोमीन रिलीज करता है और ब्रोमीन जो है हमारे, अ, ozone layer की depletion का एक कारण बनती है। और नेचुरल फॉरेस्ट फायर्स जो हो रही हैं उनकी वजह से भी जो है मिथाइल ब्रोमाइड जैसी गैसेज और, और भी बहुत सारी S O two, N O two जैसी गैसेज जो हैं वो रिलीज होती हैं, जो कि अगर अल्टीमेटली stratosphere में पहुंच जाएं तो ozone layer के depletion का कारण भी बनती हैं। अब नेक्स्ट आता है man made causes of ozone depletion, यानी जो इंसानों की वजह से ऐसे क्या-क्या काम हो रहे हैं जिनकी वजह से ozone layer को की depletion हो रही है। तो बात करें अगर एक-, जो, अ, एक्सेसिव रिलीज हो रहा है क्लोरीन और ब्रोमीन के कंपाउंड्स का, तो ये जो क्लोरीन और ब्रोमीन है ये काफ़ी सारे अलग-अलग तरह के कंपाउंड्स बनाने में, अलग-अलग तरह की चीज़ें बनाने में यूज़ हो रहा है और अल्टीमेटली यही जो कारण है, यहीं से जो है ये, अ, क्लोरीन और ब्रोमीन जो है वो एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाता है और अल्टीमेटली stratosphere में पहुंच जाता है, और जिससे ozone की depletion होती है। और बहुत सारे ozonedepltingsubstances हैं जिनकी वजह से जो है हमारी ozone डिप्लीट हो रही है, जिसके बारे में मैं आपको आगे जाके बताता हूं। तो और बात करें ये जो मैन मेड कॉजेज हैं ये 90% से भी ज़्यादा का कंट्रीब्यूशन करते हैं ozone layer depletion की तरफ। तो मेजर कॉज जो ozone layer depletion का है वो है मैन मेड कॉज। तो बात करें, रिसर्चर्स का कहना है कि जो हम, अ, रॉकेट लॉन्चिंग जो, अ, टेक्नोलॉजी की जो बहुत ज़्यादा एडवांसमेंट की वजह से जो रॉकेट लॉन्चेस, अ, लॉन्च हो रहे हैं, अ, रेगुलरली, उनकी जो अगर अगर उनकी अनरेगुलेटेड लॉन्चिंग होती रही इसी तरह से, तो वो भी जो है ozone depletion का कारण, ozone layer की depletion का कारण बन सकते हैं। जैसे और और इनका जो depletion का पोटेंशियल होगा वो CFC से भी ज़्यादा होगा। अब बात करते हैं mechanism of depletion of ozone layer, यानी ozone layer किस तरह से डिप्लीट होती है, उनकी उसमें जो केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं जिनकी वजह से ozone layer डिप्लीट हो रही है, उसके बारे में समझते हैं। तो सबसे पहले बात करें ozone layer depletion के मैकेनिज्म की, तो इस मैकेनिज्म को जो डिस्कवर किया था वो थे वो साइंटिस्ट थे प्रोफेसर पॉल क्रट्जन और उनके बाकी जो साथी थे, और इनको इस डिस्कवरी के लिए, मैकेनिज्म डिस्कवर करने के लिए नोबेल प्राइज भी मिला था। और जैसे और बात करें, हमने मैंने बात की कि Clorofluorocarbons जो है बहुत ज़्यादा जो है ozone depletion करते हैं। तो ये जो Clorofluorocarbons हैं ये हमारे stratosphere में जो है, जैसे ही ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन हमारे stratosphere में चल जाते हैं, क्योंकि जो ये जो Clorofluorocarbons हैं ये बहुत ही स्टेबल कंपाउंड्स होते हैं, ये रिएक्शन इजीली नहीं करते हैं, इसलिए ये हमारे ट्रोपोस्फेयर से होते हुए stratosphere में जाकर पहुंच जाते हैं और यहाँ और ये जो है ब्रेक इजीली ब्रेक नहीं होते हैं। और बात करें तो फिर क्या होता है, जब ये Clorofluorocarbons जो हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन यानी ultraviolet radiations के साथ जब रिएक्ट करते हैं तो इनमें से जो है क्लोरीन जो है रिलीज होती है, और जो कि यही क्लोरीन जो है वो अल्टीमेटली जो है हमारी ozone को डिप्लीट करने का काम करती है। ozone depletion की बात करें तो ये जो है हमारी जो क्लोरीन का जो रेडिकल, ये जो हमने अभी बताया कि Cl जो है क्लोरीन रेडिकल जो बनता है जब Chlorofluorocarbons टूटते हैं ultraviolet radiations की प्रेजेंस में, तो यही जो क्लोरीन रेडिकल है और इसी के जैसा सिमिलर जो है ब्रोमीन रेडिकल जो है वो जो है हमारे stratosphere में ozone depletion का कारण बनते हैं। और इसका रिएक्शन देखिए, एक Cl का क्लोरीन रेडिकल जब ozone के साथ रिएक्ट करता है तो वो, वो क्लोरीन ऑक्साइड बनाता है और साथ ही साथ ऑक्सीजन रिलीज करता है। तो हमारा एक ozone का जो मॉलिक्यूल है वो टूट चुका है ऑक्सीजन में। इसी तरह से ये जो ClO है ये भी जो है कंट्रीब्यूट करता है ozone depletion में फर्दर। जैसे ClO भी ozone के साथ रिएक्ट करेगा तो फिर से सी क्लोरीन रेडिकल बन जाएगा और फिर से ऑक्सीजन बन जाएगी, तो हमारा इस तरह से ऑक्सीजन मॉलिक्यूल टूट जाता है। और अगेन देखिए, आप देखिए दोबारा से जो क्लोरीन रेडिकल जनरेट हो चुका है और ये भी फर्दर सिमिलर रिएक्शंस करेगा और ozone को डिप्लीट करेगा। और एक सिंगल क्लोरीन एटम जो है वो लगभग ozone को दो साल तक कॉन्टिन्यूसली जो है तोड़ता रहता है, डिप्लीट करता रहता है। तो आप देख ही सकते हैं कि क्लोरीन और ब्रोमीन कितने जो हार्मफुल है हमारी ozone layer के लिए। अब बात करें क्लोरीन की, तो सिमिलर क्लोरीन की तरह ही जो है ब्रोमीन एटम्स भी जो है ब्रोमीन रेडिकल्स में चेंज हो जाते हैं और ozone को ब्रेक करते हैं, और उनका जो ब्रेक कर, ozone को ब्रेक करने का मैकेनिज्म है वो भी सेम है। बात करें अब stratosphere में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की, तो ये जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो कि हमारी ऑटोमोबाइल एमिशन से रिलीज हो रहे हैं, फॉरेस्ट फायर से रिलीज हो रहे हैं और बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं जिनसे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है एयर में रिलीज हो रही है। तो अगर ये stratosphere में पहुंच जाए तो जैसे NO2 nitrogen dioxide जब ozone के साथ रिएक्ट करती है तो वो NO3 बना देती है और ozone जो है वो चेंज हो जाता है ऑक्सीजन मॉलिक्यूल में। इसी तरह सिमिलरली जब NO3 फिर NO2 के साथ जब रिएक्ट करते हैं ये दोनों, तो ये N2O5 nitrogen pentaoxide बनाते हैं। तो ये रिएक्शन भी जो है ozone के ब्रेकडाउन में जो है रोल प्ले करती है। और बात करें कि मैंने आपको पहले बताया था कि टेम्परेचर इन्वर्जन जो है stratosphere में हो जाता है, जो टेम्परेचर डिफरेंसेस की वजह से प्रोड्यूस होता है, उसकी वजह से क्या होता है, जो भी पोल्यूटेंट हमारे stratosphere में जाता है उसका रेजिडेंस टाइम जो है, एक तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन की हम बात कर लें, उनका जो रेजिडेंस टाइम है वो तो ऑलरेडी ज़्यादा है, लेकिन क्या होगा कि जब ये stratosphere में जाएंगे तो वहाँ और ज़्यादा स्टेबल कंडीशंस मिलेंगी और वहाँ पे जो है इनका रेजिडेंस टाइम और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इससे क्या है कि और ज़्यादा ozone की depletion होगी। और बात करें बहुत सारे पोल्यूटेंट्स हैं जो हमारी ozone को डिप्लीट करते हैं, तो फॉर एग्जांपल हम बात करें तो सबसे ज़्यादा जो अगर हम टोटल पोल्यूशन की पोल्यूटेंट्स की बात, टोटल जो ozone depletion की बात करें, उसमें से जो CFCs हैं वो 14% जो है टोटल depletion को को कंट्रीब्यूट करते हैं। उसके बाद आता है नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है, एन नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है वो 3.5% ozone की depletion का कारण बनते हैं। उसके बाद मीथेन भी कुछ हद तक अपना रोल प्ले करती है, और उसके बाद हैलोजन्स जो हैं क्लोरीन और ब्रोमीन जैसे जो वो भी जो है हमारी ozone layer को जो है डिप्लीट करते हैं। और मैक्सिमम ozone depleting पोटेंशियल की बात करें तो वो होता है CFCs का, क्योंकि ये जो है इंटर्न क्लोरीन रिलीज करते हैं और जो क्लोरीन है वो ozone को डिप्लीट करती है। अब नेक्स्ट बात करते हैं ozone depleting substances की। जो तो ozone depleting substances वो सब्सटेंसेस होते हैं जैसे कि chlorofluorocarbons, halons, carbon tetrachloride, hydrofluorocarbons etcetera. और ये जो है रिस्पॉन्सिबल होते हैं हमारी ozone layer की depletion के लिए, इसलिए हमें हम इन्हें ozone depleting substances के नाम से जानते हैं। और ये कुछ लिस्ट है ozone depleting substances की, तो बात करते हैं इन सब इन ozone depleting substances की और इनके सोर्सेज की। तो सबसे पहले आते हैं chlorofluorocarbons. जो chlorofluorocarbons हैं ये एज अ रेफ्रि ये Refrigerators में यूज़ किए जाते हैं, air-conditioners में यूज़ किए जाते हैं, एज अ solvents use किए जाते हैं, dry-cleaning agents की तरह यूज़ किए जाते हैं। तो इन्हीं रूट्स के थ्रू जो है हमारे एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर में जो है CFCs जो Clorofluorocarbons हैं वो पहुंचते हैं और ozone depletion का कारण बनते हैं। नेक्स्ट आते हैं halons. तो halons जो हैं, जो हमारे Fire-extinguishers हैं उनमें halons यूज़ किए जाते हैं, तो अल्टीमेटली उनके थ्रू भी जो है हमारे एटमॉस्फेयर में जो है halons एंटर कर जाते हैं और ozone depletion करते हैं। उसके बाद carbon tetrachloride C C L four, ये भी जो है Fire-extinguisher वगैरह में, solvents वगैरह में यूज़ किया जाता है, जो कि ozone depletion का कारण बनता है, क्योंकि इसके अंदर क्लोरीन, अ, प्रेजेंट है और ये जब ये ब्रेक करेगा तो ये क्लोरीन के जो रेडिकल्स हैं वो प्रोड्यूस करेगा और इन टर्न जो है ये क्लोरीन रेडिकल जो है ozone को डिप्लीट करेंगे। उसके बाद Methyl chloroform आता है, तो ये एडेसिव में, एरोसोल्स वगैरह में यूज़ किया जाता है, तो ये भी जो है ozone depletion का कारण बनता है। उसके बाद hydrofluorocarbons की बात करें तो hydrofluorocarbons भी जो है Fire-extinguisher में, air-conditioners में या solvents वगैरह में यूज़ किए जाते हैं और ये भी जो है ozone depletion करते हैं। तो ये तो थे सारे ozonedepltingsubstances। अब बात करते हैं इंपैक्ट्स की, यानी कि इफेक्ट्स की, जो कि अगर ozone डिप्लीट हो जाती है, ozone layer जो है वो डिप्लीट हो जाती है, तो उसकी वजह से जो ultraviolet रेडिएशन हमारी अर्थ पे आने वाली हैं उनका जो है हमारे ऊपर या प्लांट्स के ऊपर जो है या लिविंग ऑर्गेनिजम्स के ऊपर क्या नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है। तो सबसे पहले बात करें इंपैक्ट ऑन ह्यूमंस की, तो ह्यूमन अगर यूवीबी रेडिएशंस जो है हमारे अर्थ के सरफेस पे आ गए, आने लग पड़ी बहुत ज़्यादा, तो हम बहुत सारी बीमारियां जैसे कि कैटरेक्ट हो गया, मेलानोमा हो गया, ऐसी बीमारियां देखने को मिल सकती हैं। और ultraviolet रेडिएशन जो है न्यूक्लिक एसिड्स को डैमेज कर सकती हैं, डीएनए आरएनए को डैमेज कर सकती हैं, जिससे बहुत सारी म्यूटेशंस और बहुत सारी जो है, अ, बॉडी में, लिविंग ऑर्गेनिजम्स में या ह्यूमन बींग्स में जो है बीमारियां देखने को मिल सकती हैं। अब बात करें मेराइन ऑर्गेनिजम्स की, तो ये जो यूवीबी रेडिएशन है ये जू प्लैंकटॉन्स को भी जो है उनकी पॉपुलेशन को भी, अ, ख़त्म कर सकती हैं, इफेक्ट कर सकती हैं, जिसकी वजह से अगर प्र-, क्योंकि आपको पता ही है कि, अ, एक्वेटिक, अ, एक्वेटिक हैबिटेट्स में जो है प्लैंकटॉन्स जो है फूड चेन का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा है, तो अगर ये, अ, प्लैंकटॉन्स की पॉपुलेशन कम होती है तो अल्टीमेटली जो फूड चेन है वो भी डिस्टर्ब, डिसरप्ट हो जाएगी और हमारे इकोसिस्टम को नुकसान पहुंचेगा। उसके बाद बात करें यूवीए की, जिसे हम ब्लैक एट भी कहते हैं, अगर ये हमारी अर्थ के पे आ जाएगी तो इससे हमारी स्किन की टैनिंग हो सकती है, फोटो एजिंग हो सकती है और स्किन कैंसर जैसी बीमारियां भी हो सकती हैं। और एक फैक्टर, एक कंसेप्ट आता है एसपीएफ का, सन प्रोटेक्टिंग फैक्टर। तो हमने देखा होगा कि बहुत सारी हमारी सनस्क्रीन क्रीम्स में जो है एसपीएफ लिखा होता है, एसपीएफ 40, एसपीएफ समथिंग। तो ये जो है एसपीएफ फैक्टर जो है ये, अ, अ, किसी भी क्रीम का जो है, अ, यूवीबी रेडिएशंस को ब्लॉक करने की कैपेसिटी को बताता है और इसलिए ये इंपॉर्टेंट होता है। साथ ही साथ बात करें ultraviolet radiations का जो है हमारे इम्यून सिस्टम पे भी नेगेटिव इफेक्ट पड़ सकता है। तो इन सब चीज़ों से ये सब थे जो उन वो इम्पैक्ट जो कि ह्यूमन बींग्स में देखने को मिलते हैं अगर ultraviolet रेडिएशन हमारी अर्थ पे आ जाती हैं। तो नेक्स्ट आता है इंपैक्ट्स ऑन प्लांट्स, यानी अगर ultraviolet रेडिएशन अर्थ पे आती है तो हमारे प्लांट्स पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। सबसे पहले बात करें तो ये स्ट्रॉन्ग ultraviolet radiations अगर हमारी अर्थ पे आएंगी तो हमारे प्लांट्स की जो ग्रोथ है उस पे इफेक्ट करेंगी, नेगेटिव इफेक्ट करेंगी, फ्लावरिंग पैटर्न में जो है इफेक्ट करेंगी और फ्लावरिंग से आपको पता है अल्टीमेटली उनकी प्लांट्स की रिप्रोडक्शन पे इफेक्ट होगा, प्लांट्स की फ्रूटिंग पे इफेक्ट होगा, तो बहुत ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट जो है प्लांट्स में देखने को मिलेंगे। उसके बाद फोटोसिंथेसिस को की रिडक्शन हो जाएगी, यानी अगर, अ, लीव्स के ऊपर ultraviolet रेडिएशन पड़ेगी तो वो फोटोसिंथेसिस मैकेनिज्म को डिस्टर्ब कर देगी। उसके बाद बात करें, अ, अ, क्लोरोसिस और एब्सिशन जैसी बीमार प्रॉब्लम्स जो है प्लांट्स में ultraviolet radiations की वजह से देखने को मिल सकती हैं। उसके बाद, अ, जो फाइटोप्लैंक्टन जैसे जितने ही इंपॉर्टेंट मैरीन, अ, मैराइन इन्वायरमेंट में, अ, जू प्लैंक्टन या एक्वेटिक इन्वायरमेंट में जू प्लैंक्टन्स हैं, उतने ही इंपॉर्टेंट फाइटोप्लैंक्टन्स भी हैं। तो फाइटोप्लैंक्टन्स आपको पता है कि प्रोड्यूस, प्रोड्यूसर्स का काम करते हैं हमारे एक्वेटिक हैबिटेट्स में, तो अगर उनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन होगी तो अल्टीमेटली फूड चेन को भी इफेक्ट पड़ेगा एक्वेटिक, अ, एनवायरनमेंट की और हमारे इकोसिस्टम जो है वो डिस्टर्ब होंगे। तो ये थे इंपैक्ट्स ozone layer depletion के। तो अब बात करते हैं सॉल्यूशंस की। तो हमने जितनी भी चीज़ें पढ़ी हैं, जिन चीज़ों की वजह से हमारी ozone डिप्लीट हो रही है, उन सभी का अगर हम उन सभी को सुधारें तो हमारी ozone layer depletion जो है वो कम हो सकती है और हम ozone को डिप्लीट होने से, टूटने से, ख़त्म होने से बचा सकते हैं। तो सबसे पहले क्या तरीका है ozone को कम करने का? जो हम ozone depleting substances हैं उनका यूज़ कम करें तो हमारी जो जैसे कि chlorofluorocarbons हो गया, सी सी एल फोर हो गया, ऐसे सब्सटेंसेस को जब हम halons हो गए, तो ऐसे सब्सटेंसेस का यूज़ जब हम कम करेंगे तो अल्टीमेटली हमारी ozone जो है वो ख़त्म होना कम हो जाएगी। और अगर हम बिल्कुल इनको यूज़ इनका बंद कर देंगे तो हमारी ozone जो है वो डिप्लीट होना बंद हो जाएगी और दोबारा से रिप्लेनिश हो जाएगी। अब बात करें तो अगर हम व्हीकल्स में मैंने बताया N O two, S O two, ये सब गैसेस हैं जो रिलीज़ होती हैं और ये गैसेस भी जो है ozone depletion में, अ, रिएक्ट करती हैं, ozone depletion, अ, में जो है इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो अगर हम व्हीकल्स का यूज़ कम करेंगे तो हमारी ozone depletion भी कम होगी। उसके बाद अगर हम इको फ्रेंडली क्लीनिंग, अब हम, मैंने आपको बताया था कि काफ़ी सारे, अ, halons वगैरह, सी सी एल फोर वगैरह, ये सब जो है क्लींजिंग एजेंट्स वगैरह में यूज़ किए जाते हैं। तो अगर हम, अ, इनकी जगह, अ, इको फ्रेंडली क्लीनिंग प्रोडक्ट्स की यूज़ करेंगे तो उनमें से क्लोरीन, ब्रोमीन वगैरह जो है वो रिलीज़ नहीं होगा और हमारी ozone जो है डिप्लीट होने से बच जाएगी। और हमें जो है, अ, इन, अ, जो सिंथेटिक क्लोरीन और ब्रोमीन कंटेनिंग कंपाउंड्स हैं उनके अलावा उनकी जगह हमें नेचुरल कंपाउंड्स यूज़ करने चाहिए एज क्लीनिंग प्रोडक्ट्स। उसके बाद जो हम नाइट्रस ऑक्साइड जो काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किया जाता है नाइट्रस ऑक्साइड, तो इसका यूज़ भी जो है वो कम करेंगे तो हमारी ozone layer depletion कम होगी। तो ये तो था ozone layer depletion के बारे में लेक्चर। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें।